बच्चों, इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं Practice Set 4.4 का Question number 3। तो Question number 3 में टोटल 5 सब क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो सभी को हम लोग बारी बारी से सॉल्व करेंगे। अभी हम देखेंगे फर्स्ट सब क्वेश्चन। तो देखिएगा इसमें क्या लिखा हुआ है कि अगर ऐसा है, यानी ये इक्वल है इसके और ये इक्वल है इसके, तो फिर हमें यहाँ पे ये प्रूव करना है। देखो यहाँ पर इतना, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये चीज़ हम लोगों को प्रूव करना है, ठीक है। तो अब ये कैसे होगा चलिए समझते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम लिखने वाले हैं सबसे पहले सॉल्यूशन, ठीक है। तो देखिए इसमें हम लोग वही वाला थियरम लगाएंगे जो हमने सीखा था, आप लोग को याद है Practice Set 4.4 का पहला वीडियो जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर 1 और 2 सॉल्व किया था, उसी में मैंने आप लोगों को एक प्रॉपर्टी भी बताई थी, थियरम ऑन इक्वल ratio वाला, ठीक है। तो उसी प्रॉपर्टी का यूज करके हम लोग इसको प्रूव करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। देखो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं ना, ये जो यहाँ पे दिया गया है इसको हम लोग के मानेंगे। देखो यहाँ पे हम लिखते हैं कि लेट ए और फिर ब्रैकेट के अंदर क्या है वाई प्लस जेड, ये इक्वल है बी, ब्रैकेट के अंदर z plus z plus x, फिर c और यहाँ पे आ जाएगा x प्लस वाई। इन तीनों को हम इक्वल मान लेते हैं k के, मतलब ये जो सभी है ना वो किसके इक्वल है, k के इक्वल है, ऐसा हमने कंसिडर कर लिया, ठीक है। अब उसके बाद हमें क्या करना चाहिए, तो देखेंगे अगर आप लोग इसमें देखो, इसमें देखते रहो और इसको देखते रहो, ठीक है, फिर आपका आंसर आएगा। तो देखो यहाँ पे है क्या, यहाँ पे y माइनस जेड, फिर z माइनस एक्स है और x माइनस वाई है, ठीक है। फिर और यहाँ पे क्या है a, फिर b माइनस सी और फिर b, मतलब इधर भी ए बी सी है, इधर भी ए बी सी है और इधर भी ए बी और सी है, ठीक है। तो इसको कैसे करना होगा, देखो हम लोग क्या करेंगे ना, यहाँ पर देखो हर एक को किससे हम डिवाइड करेंगे, ए बी और सी से डिवाइड करेंगे, ठीक है। ऐसा करने से क्या होगा अभी पता चल जाएगा। देखो यहाँ पर हम हर एक टर्म को, यानी इसको भी इसको भी, हर एक साइड को, ओके, किससे डिवाइड करेंगे, तो ए बी सी से। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, यहाँ पे लिख दीजिए by theorem on equal ratio, या फिर ब्रैकेट में लिख देना चलेगा, ठीक है। चलो पहले लिखते हैं ए, फिर ब्रैकेट के अंदर वाई प्लस जेड और नीचे क्या आ जाएगा A B C, which is equal to यहाँ पर बी, फिर ब्रैकेट के अंदर है जेड प्लस एक्स, ठीक है, और नीचे ए बी सी, फिर यहाँ पर है सी एक्स प्लस वाई और फिर नीचे A B C, which is equal to, ये किसके इक्वल है, के के इक्वल है। और यहाँ पे लिख दीजिएगा इसका रीज़न, मतलब यहाँ पे हमने कौन सा थियरम लगाया, तो by theorem on equal ratios, ठीक है। ये सभी आपके क्या है, रेशियोज है। आप बोलेंगे कैसे, इसके नीचे तो कुछ है ही नहीं। देखो कुछ नहीं मतलब क्या है, वन, हर एक के नीचे क्या है, वन, बराबर। तो ये रेशियोज ही है, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं by theorem on equal ratios, ठीक। चलो अब आगे चलते हैं। अभी देखिएगा यहाँ पर क्या होगा, ये देखो ऊपर ए है नीचे भी ए है, तो ए से ए को हम लोग कैंसिल कर देते हैं। फिर यहाँ पर बी है नीचे भी बी है, तो बी से बी चला जाएगा। यहाँ पर देखो सी से सी चला जाएगा, ठीक है। तो फिर यहाँ पर बचेगा क्या, उसको लिखते हैं हम y प्लस जेड ऊपर और नीचे आ जाएगा बी सी। फिर उसके बाद यहाँ पर z प्लस एक्स ऊपर और नीचे क्या बचा है ए सी, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया बच्चे लोग ए सी, ठीक है।
फिर उसके बाद ये देखो x plus Y ऊपर आ जाएगा और नीचे क्या आएगा, ए बी आएगा, और ये सब किसके इक्वल है, तो k के इक्वल है, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। अब हम क्या करने वाले हैं, देखो देखो हमने ना क्या किया, इसको इस तरीके से बना दिया, ठीक है, और इसकी मदद से ही हमें ये मिलेगा, ओके। तो कैसे मिलेगा, देखो अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो इसमें क्या लिखा हुआ है, y माइनस जेड, और फिर नीचे क्या लिखा है, a, और ब्रैकेट के अंदर है b माइनस सी, ठीक है। तो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करो तो देखो अगर मैं a का मल्टीप्लाई यहाँ पे कर दूँ तो क्या हो जाएगा, a इंटू बी, फिर a का मल्टीप्लाई c में करूँ तो क्या हो जाएगा, ए सी, यानी यहाँ पे आ क्या रहा है, a b minus A C आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखो ए बी और ए सी कहाँ पर है, ये देखो ए बी और यहाँ पर है ए सी, यानी एक बात यहाँ से आपको समझ में आनी चाहिए कि हमें क्या करना होगा, ए बी में से ए सी को माइनस करना होगा। जब हम ये करेंगे ना तब जाके हमें ये मिलेगा, ठीक है। तो चलो करते हैं। यहाँ पर हमने क्या देखा कि ये सभी ratio किसके इक्वल है, के के इक्वल है। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, k which is equal to. अब मैंने आपको थ्योरम ऑन इक्वल ratio में क्या सिखाया था कि जो हम ऊपर करेंगे वही हमें नीचे भी करना होगा, ठीक है, और जिस ratio में हम करेंगे उसी ratio में करना होगा, ओके। तो देखो हमें A B minus A C करना है ना, तो ए बी कहाँ पर है, यहाँ पर है, तो मैंने इधर लिखा ए बी, फिर ए सी कहाँ पर है, यहाँ पर है, तो मैंने इधर लिख दिया A B minus A C, ठीक है। तो जो हमने नीचे किया वही हमें ऊपर भी करना पड़ेगा। तो देखिएगा ए बी के ऊपर क्या था, x minus x plus y, तो यहाँ पर आ जाएगा x plus वाई, ठीक है। इसमें से क्या करना होगा, माइनस करना होगा। किसको हम माइनस करेंगे, तो देखो इधर क्या लिखा था, ए सी, ए सी के ऊपर क्या है, जेड प्लस एक्स, तो यहाँ पर आ जाएगा स्टूडेंट जेड प्लस एक्स, ठीक है। चलो अब इसको आगे सिंप्लीफाई करो, ये जो ब्रैकेट है ना इसको हम हटाएंगे, तो यहाँ पर क्या आएगा, x प्लस वाई, माइनस अंदर चला जाएगा तो माइनस जेड इधर आएगा, और फिर ये माइनस अंदर जाएगा तो प्लस माइनस माइनस होता है, आप जानते ही। और नीचे जो है वो तो आ, वो अच्छा, इसमें से हम एक और काम कर सकते हैं, देखो ए इधर भी है, ए इधर भी है, तो ए को मैंने कॉमन ले लिया, फिर ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, ए तो बाहर जा चुका है, यहाँ पे बचेगा बी, और देखो ए बाहर जा चुका है, यहाँ पे आ जाएगा सी, ठीक है। अब इधर देखिएगा प्लस एक्स माइनस एक्स, ये दोनों हो जाएंगे कैंसिल, फिर यहाँ पे बचता क्या है, y minus z upon A B minus C. देखो जो यहाँ पर दिया गया था, ये देखो ये यहाँ पर आ चुका है, आया ना। तो चलो यहाँ पे मैं लिखती हूँ पहले, तो फिर आपको समझ में आएगा। रुको एक एक करके हम लोग देखेंगे, चिंता मत करो, बड़े ही आराम से। देखो यहाँ पर क्या बचा हुआ है, y माइनस जेड, और नीचे क्या आया a, फिर ब्रैकेट के अंदर b माइनस सी। समझ में आया? देखो y minus z upon a, फिर ब्रैकेट के अंदर b माइनस सी, ठीक है, आ चुका है ना। तो इसको हम लोग कंसिडर करने वाले हैं इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। और यहाँ पर हमने कौन सा थ्योरम लगाया, आ, ये वाला थ्योरम लगाया ना, by theorem on equal ratios, तो ये भी आपको लिखना चाहिए। चलो यहाँ पे हम लिख देते हैं इसका रीज़न, मतलब ये लिखने के बाद तुरंत लिखना चाहिए था by theorem on equal ratios, तो मैंने नहीं लिखा, अभी फिर से मैं इधर लिख देती हूँ, ठीक है, by theorem on equal ratios. कहाँ लिखना है ये तो आप जानते ही हो, देखो बता देती हूँ, देखो पहले आप ये लिखते, ठीक है, ये लिखने के बाद आपको क्या करना चाहिए, ये लिखना चाहिए by theorem on equal ratio, फिर इसके आगे वाला जो है वो आप नीचे कर सकते हो, ठीक है, समझ में आया। तो जैसे हमने ये लाया ना, ये लाया, उसी तरीके से ये भी लाएंगे और ये भी लाएंगे, ठीक है, और फिर इक्वेशन नंबर वन, टू और थ्री से हम इन तीनों को इक्वल बता देंगे। ओके, चलो अब आगे चलते हैं। यहाँ पर फिर से हम लिखेंगे के, सबके सब के के इक्वल है ना, तो यहाँ पर मैंने लिखा के, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा क्या दिया है नीचे, देखो बी और फिर ब्रैकेट के अंदर क्या है सी माइनस ए। तो अगर इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो क्या आएगा बी सी, मतलब बी का मल्टीप्लाई अंदर कर दो बी सी, और फिर बी का मल्टीप्लाई ए में करोगे तो ए बी, यानी कि यहाँ पर क्या आ रहा है B C minus A B. तो बताओ बी सी कहाँ पर है, यहाँ पर है, ए बी कहाँ पर है, यहाँ पर है। यानी यहाँ से आपको एक बात समझ में आनी चाहिए कि बी सी में से हमें क्या करना पड़ेगा, ए बी को माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए माइनस करते हैं। देखिए बी सी इसमें से हम माइनस करेंगे किसको, ए बी को, ठीक है। तो जो हमने नीचे किया वही हमें ऊपर भी करना पड़ेगा। तो देखिएगा बी सी के ऊपर क्या था, वाई प्लस जेड, तो ये लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया स्टूडेंट वाई प्लस जेड, ठीक है। फिर इधर माइनस का साइन, उसके बाद ए बी के ऊपर क्या है एक्स प्लस वाई, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया एक्स प्लस वाई, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं। अभी क्या होगा यहाँ पर, अच्छा अभी इसका रीज़न लिख दो। ये हमने कैसे लिख दिया, आपने मन से थोड़े ना लिखा, वो थियरम ऑन इक्वल ratio से लिखा है। तो लिखिएगा यहाँ पर by theorem on equal ratios, theorem on equal ratios, ठीक है। चलो अब इधर देख लो बच्चों लोग, और यहाँ पर क्या होगा, ये जो ब्रैकेट है ना इसको हम लोग हटा देंगे, तो y plus Z, फिर माइनस अंदर जाएगा तो माइनस एक्स और माइनस प्लस मिलकर के माइनस वाई यहाँ पर हो जाएगा। फिर इधर आएगा b c minus a b. फिर देखो यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, तो प्लस वाई माइनस वाई ये दोनों हो जाएंगे कैंसिल। यहाँ पे आएगा z minus x और नीचे क्या आएगा student b c minus a b, ठीक है। तो देखो, अच्छा रुको, इसमें से हम लोग कुछ कॉमन ले सकते हैं ना, क्या कॉमन निकाल सकते हैं, बी को हम लोग कॉमन ले लेते हैं, राइट, क्योंकि बी दोनों जगह है। फिर ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, तो देखो यहाँ पर सी और फिर ये ए, राइट। देखो जो यहाँ पर था वो आ चुका है, इसको हम लोग कंसिडर करेंगे इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। फिर अब हम ये लाएंगे तो वो कैसे आएगा, वो भी ऐसे ही आएगा। देखिए यहाँ पर लिखेंगे k which is equal to, इसमें देखिएगा यहाँ पर क्या आएगा, अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूँ ए इंटू सी तो ए सी और फिर सी इंटू बी करेंगे तो बी सी, यानी हमें यहाँ पे क्या करना होगा, A C minus A, A C minus B C करना होगा। तो ए सी कहाँ पर है, यहाँ पर है, और बी सी कहाँ पर है, यहाँ पर है, यानी कि हमें यहाँ पे A C minus B C करना होगा। तो ए सी माइनस बी सी, ठीक है। चलिए जो हमने नीचे किया वही हमें ऊपर भी करना होगा। तो नीचे हमने क्या किया, ए सी माइनस बी सी, यानी इसमें से इसको माइनस किया ना, तो इसमें से अभी इसको माइनस करना होगा। ए सी के ऊपर क्या है, जेड प्लस एक्स, इसमें से माइनस करो। बी सी के ऊपर क्या है, वाई प्लस जेड, तो इसको हमें माइनस करना होगा। ये हमने कैसे लिखा, तो थियरम ऑन इक्वल ratio से लिखा। तो इधर बताओ लिख करके by theorem on equal ratios, Theorem on equal ratios, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए। अभी ये जो ब्रैकेट दिया गया ना इसको हम हटाते हैं तो यहाँ पे आएगा z plus x minus का अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये माइनस में ये भी माइनस में, नीचे देखिए a c minus b c. चलो आगे आ जाओ, यहाँ पे देखो कुछ आ, कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, तो प्लस जेड माइनस जेड दोनों हो जाएंगे कैंसिल। यहाँ पे क्या आएगा स्टूडेंट, तो x माइनस वाई और नीचे देखिएगा a c minus b c यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो इसको अभी हम लिखेंगे बच्चे लोग इक्वेशन नंबर थ्री। समझ में आया? अच्छा इसमें से हम लोग कॉमन ले सकते हैं ना, देखो मैं बार बार कॉमन लेना ही भूल जा रही हूँ। देखो इसमें से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, सी को कॉमन ले सकते हैं ना, तो सी को मैंने कॉमन ले लिया, फिर ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, तो ए माइनस बी आ जाएगा, ठीक है। तो अगर आप इक्वेशन नंबर वन, टू और थ्री को ऑब्जर्व करोगे तो यहाँ पे देखिएगा, मतलब इक्वेशन नंबर वन, टू और थ्री को देखो, जो हमें प्रूव करने के लिए बोला गया था वो ये तीनों इक्वेशंस में आ चुका है, है ना। तो देखो यहाँ पर k के इक्वल क्या है ये, फिर ये जो हमें मिला है ये किसके इक्वल है, k के इक्वल है, और ये जो हमें ratio मिला है ये भी किसके इक्वल है, k के इक्वल है, है ना। यानी इक्वेशन नंबर वन, टू और थ्री से हम क्या बोल सकते हैं कि ये जो तीनों रेशियोज है ना ये भी आपस में क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। तो बस अभी फाइनली इसका आप लोग आंसर लिख दो। यहाँ पे क्या लिखोगे, from one two and three, one two and three. तो इससे हम क्या बोल सकते हैं कि this ratio is equal to this ratio and this this is equal to this. चलिए लिखते हैं y minus z upon a, फिर ब्रैकेट के अंदर b minus c, ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो दूसरा वाला ratio देख लीजिए, z minus x upon b bracket के अंदर c minus a, ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो ये लास्ट वाला देख लो क्या दिया है, x minus Y और नीचे देखो यहाँ पे c और फिर ब्रैकेट के अंदर a minus B यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है ना। तो देख सकते हो आप लोग जो हमें प्रूव करना था वो हमने प्रूव कर दिया, यही बताना था ना। तो लास्ट में आंसर लिख दीजिएगा हेंस प्रूव्ड, ठीक। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हुआ, देख लो, फिर उसके बाद हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन। यहाँ पर देखिएगा बच्चों, ये रहा आपका सेकंड क्वेश्चन। तो इसमें क्या लिखा हुआ है कि अगर ये तीनों रेशियोज क्या है आपस में इक्वल है और x plus y plus z is not equal to zero, then show that. तो फिर हमें यहाँ पे क्या शो करना है कि the value of each ratio is equal to one, ठीक है। ये हम लोगों को यहाँ पर शो करना है। अब इसको कैसे सॉल्व किया जाए, तो देखो यहाँ पे ना ऑलरेडी इन्होंने एक हिंट दिया हुआ है, क्या लिखा है, x plus y plus z is not equal to zero. तो देखो यहाँ पर x plus y plus z किया गया है, इसका मतलब, मतलब यहाँ से आपको थोड़ा सा समझ में आना चाहिए। देखो यहाँ पे x है, इधर y है, इधर z है, यानी हमें क्या करना होगा, इन तीनों को ना हम लोग यहाँ पे प्लस करेंगे, ठीक है। जैसे हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं ना, वैसे ही जो अगला क्वेश्चन है इसके आगे वाला यानी कि थर्ड सब क्वेश्चन, उसे भी ऐसे ही सॉल्व करना है, क्योंकि उस वाले क्वेश्चन में भी इसी तरीके का एक स्टेटमेंट दिया गया है, x plus y plus z is not equal to zero, ठीक है।
तो चलिए देखते हैं अभी हम क्या करेंगे, पहले तो ये तीनों रेशियोज को लिखते हैं कि x upon three x minus y minus z which is equal to, फिर यहाँ पर y आएगा y और इधर आएगा three y minus z minus x is equal to z upon में देखिए three z minus x minus y, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे ना, इन तीनों को प्लस कर देंगे, मतलब ये तीनों रेशियोज जो हैं इनको हम प्लस कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे हम कौन सा थ्योरम लगा रहे हैं, theorem on equal ratios, right. तो देखो यहाँ पर x plus y plus z होगा, तो जो हमने ऊपर किया वही हम लोग नीचे भी करेंगे, है ना। मतलब जो हम ऊपर कर रहे हैं वही हमें नीचे भी करना होगा, यही तो हमने पढ़ा था कौन से ratio में, तो थ्योरम ऑन इक्वल ratio में, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर इन तीनों को भी हम प्लस कर देंगे, तो three x minus y minus z, ठीक है, इसमें हम लोग प्लस करेंगे इसको, यानी कि three y minus z minus x को, ठीक है। फिर इसमें हम प्लस करेंगे, किसको प्लस करेंगे, तो three z minus x minus y को, बराबर। यहाँ पे कौन सा ratio आया, तो by theorem on equal ratio. चलो इसका जो रीज़न है वो आपको लिख करके तो बताना ही पड़ेगा, by theorem on equal ratios, ठीक है। चलो अब आगे देखो क्या करेंगे हम लोग, ये जो ब्रैकेट है ना इसको हम हटा देंगे, ऊपर तो वही रहेगा x plus y plus z, नीचे ब्रैकेट्स हटा दीजिए, यहाँ पे three x minus y minus z plus three y minus z minus x, ठीक है। फिर उसके बाद plus three z minus x minus y, बराबर। अभी देखिए यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है तो उसको हम कैंसिल कर सकते हैं, क्या क्या कैंसिल हो रहा है, तो थ्री एक्स और ये एक्स, ना ना कैंसिल नहीं हो रहा, रुको सोचने दो अच्छे से। हम्म, यहाँ पे कुछ कैंसिल क्यों नहीं हो रहा, होना चाहिए था। अच्छा रुको, यहाँ पे है थ्री एक्स और इधर भी है एक्स और यहाँ पर भी एक्स है, ठीक है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, देखिए अब मैं आपको डायरेक्टली समझा रही हूँ, ध्यान से देखो। ये एक्स और ये एक्स दोनों माइनस में है ना, तो दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो जब इन दोनों को हम लोग जोड़ेंगे तो क्या आएगा, माइनस टू एक्स आएगा, समझ रहे हो कि नहीं। रुको मैं ना आपको एक और स्टेप करके बताती हूँ। यहाँ पर ये मैंने लिख दिया। अभी हम क्या करेंगे ना, जो लाइक टर्म्स है ना उनको एक पास लेते हैं, मतलब यहाँ पे थ्री एक्स है ले लो, और कहीं पे एक्स है, ये देखो यहाँ पर और यहाँ पर, तो इन दोनों को हम लोग इसके पास बुला लेते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या है वाई, और कहीं पे वाई वाले टर्म्स है, ये देखो ये रहा और ये रहा, चलो इसको भी हम लिख लेते हैं थ्री वाई और फिर ये माइनस वाई, ठीक है। फिर उसके बाद बचता है z, तो माइनस जेड और कहीं पे z है, यहाँ पर है और यहाँ पर है, तो मैंने इधर लिखा माइनस जेड, फिर यहाँ पे लिखेंगे प्लस थ्री जेड, ठीक है। समझ में आया क्या किया मैंने। अब आगे देख लीजिए, इधर x plus y plus z है तो ऊपर जो है वो तो रहने ही दो, और नीचे देखिएगा थ्री एक्स, यहाँ पर देखो अभी minus x minus minus x दोनों मिलाकर के क्या हो जाएगा, माइनस टू एक्स हो जाएगा। Three x minus two x, देखो अगर ऐसा है three x minus two x तो आंसर क्या आएगा, ओनली एक्स आएगा, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया x, ठीक है। फिर उसके बाद अभी आप लोग y वाले में आ जाइएगा, तो माइनस वाई माइनस वाई दोनों मिल मिल करके क्या हो जाएगा, माइनस टू वाई हो जाएगा। तो three y minus two y, मतलब थ्री वाई में से टू वाई को माइनस करेंगे तो आंसर क्या आएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा ओनली वाई, ठीक है।
और ये प्लस में आएगा। क्यों प्लस में आएगा? क्योंकि बड़ा वाला नंबर प्लस में है ना, इसीलिए। फिर यहाँ पर देखो माइनस जेड माइनस जेड मिलकर के माइनस टू जेड हो जाएगा और three z minus two z करोगे तो क्या आएगा? यहाँ पर आ जाएगा ओनली जेड, ठीक है। अभी क्या, इधर ध्यान से देखो, इधर क्या है x plus y plus z, नीचे भी क्या है x plus y plus z, है ना। मतलब इन तीनों को जोड़ करके जो वैल्यू ऊपर आएगा वही इन तीनों को भी जोड़ करके मतलब वैल्यू नीचे भी आएगा। जैसे मान लो यहाँ पे है टू प्लस फाइव और नीचे भी क्या है टू प्लस फाइव, तो इन दोनों को जोड़ करके क्या आएगा, सेवन आएगा। तो जो, जो ऊपर आया वही तो नीचे भी आएगा ना, क्योंकि सेम टू सेम है। और इनको जब हम कैंसिल करेंगे तो क्या आ जाएगा, वन। वैसे ही यहाँ पर भी x plus y plus z को जोड़ करके जो वैल्यू ऊपर आएगा वही नीचे भी आएगा, क्योंकि ये सेम टू सेम है ना। यानी यहाँ पे इसका आंसर क्या आ जाएगा स्टूडेंट, वन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमसे वही बोला गया था ना कि the value of each ratio को हमें इक्वल टू वन लाना है, तो ला तो दिया हमने, ये तीनों ratio के इक्वल में क्या आया है, वन आया है, राइट। तो यहाँ पे लास्ट में आंसर लिख दो कि x upon three x minus y minus z, ये इक्वल है किसके, y upon three y minus z minus x, which is equal to z upon three z minus x minus y. ये सभी इक्वल आ गए, किसके इक्वल आ गए, तो वन के इक्वल आ गए, ठीक है। तो बस यही है आप लोगों का फाइनल आंसर, देख लो। सेकेंड सब क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट होता है। अभी हम लोग देखेंगे थर्ड वाला, ओके। थर्ड सब क्वेश्चन देख लीजिए, इसमें क्या लिखा हुआ है कि अगर ये तीनों रेशियोज आपस में इक्वल है और x plus y plus z is not equal to zero, then show that, हमें क्या शो करना है कि a plus b upon two, ठीक है। ये हम लोगों को यहाँ पर शो करना है। तो कैसे होगा चलो समझाती हूँ। देखो यहाँ पे हम लिख देंगे सॉल्यूशन, और देखो यहाँ से आप लोग को एक हिंट मिलेगा, इसमें क्या लिखा हुआ है x plus y plus z is not equal to zero, और ऐसा ही पिछले वाले क्वेश्चन में लिखा हुआ था, तो हमने क्या किया था, तीनों रेशियोज को प्लस किया था। तो यहाँ पर भी हम लोग क्या करने वाले हैं, तीनों रेशियोज को प्लस करने वाले हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं, पहले क्वेश्चन को लिखेंगे x, a x plus b y, नीचे क्या आएगा एक्स प्लस वाई, ठीक है। ये किसके इक्वल, तो b x plus a z upon x plus z, ठीक है। फिर ये किसके इक्वल आएगा, तो a y plus b z upon में वाई प्लस जेड आ जाएगा, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, तो ये जो तीनों रेशियोज है ना इनको हम लोग प्लस कर देंगे। तो देखो कैसे होगा, आपको बताती हूँ। यहाँ पर a x plus b y, ठीक है, इसमें हम जोड़ेंगे इसको b x plus a z को, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर ए वाई प्लस ये ए वाई है, a y plus b z, ठीक है। तो जो हमने ऊपर किया वही नीचे भी करना होगा, यानी कि x plus y plus x plus z plus y plus z, ठीक है। कौन सा ratio हमने यहाँ पर लगाया, मतलब कौन सा प्रॉपर्टी लगाया, थ्योरम ऑन इक्वल रेशियोज। तो चलिए इधर लिखिए by theorem on equal ratios.
ठीक है। चलो अब आगे देखो, यहाँ पर क्या होगा, हम लोग क्या करेंगे, जो ब्रैकेट्स है ना इनको हम हटा देंगे। तो यहाँ पर क्या आएगा, A x plus B Y, फिर इधर आएगा B x plus A Z plus A Y plus B Z, ठीक है। और नीचे क्या आएगा, यहाँ से भी ब्रैकेट हटाइएगा तो x plus Y plus x plus Z plus Y plus Z, ठीक है। अब भी क्या करना है तो सुनो ध्यान से, यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, तो देखो इसमें ए है, इसमें ए है और इसमें भी ए है, तो जो ए वाले टर्म्स है ना उनको हम एक साथ ले लेते हैं, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, देखो यहाँ पर ए एक्स, फिर देखो ए जेड और फिर ए वाई, ठीक। और ये जो बी वाले हैं ना उनको एक साथ लिखते हैं, तो बी वाई, बी एक्स और बी जेड। चलिए यहाँ पे लिख देते हैं, क्या क्या था, B X, B Y, B X और बी जेड, ठीक। और फिर यहाँ पर नीचे देख लीजिएगा, ये देखिए x प्लस एक्स दोनों मिलकर के क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। फिर ये देखो y प्लस वाई, यहाँ पे हो जाएगा two Y plus Z plus Z, ये दोनों मिलकर के क्या हो जाएगा, टू जेड हो जाएगा, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई। चलिए अभी आगे देखिए, यहाँ से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, तो इन तीनों में देखो क्या कॉमन है, इन तीनों में ए कॉमन है ना, तो ए को मैंने बाहर निकाल लिया, ठीक है। लो जी ए को बाहर निकाल लिया, फिर ब्रैकेट के अंदर बोलो क्या आएगा, तो एक्स जेड और वाई है ना, मतलब x plus Z plus Y. तो पहले हम लोग वाई को लिख देते हैं, बाद में जेड को लिख देंगे, चलेगा, ऐसे करके लिख सकते हैं। फिर उसके बाद देखो ये तीनों में हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, तो बी को कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ से मैंने बी को कॉमन निकाल लिया। फिर ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, वाई, एक्स और जेड। तो चलिए इसको हम लिख देते हैं x plus Y plus Z. आप सोच रहे होंगे इधर उल्टा पुल्टा क्यों कर रहे हो, यहाँ पे तो पहले वाई है, पहले वाई लिखो, चलेगा, ऐसे आप कर सकते हो। पहले वाई को लिखो बाद में एक्स को लिखो, या फिर जेड को पहले लिख दो, बात तो वही है ना, हर जगह प्लस का ही साइन है, चलेगा, ठीक है। तो इसकी चिंता आप लोग मत कीजिएगा। और इसमें देखिएगा, इसमें से हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, तो टू को कॉमन ले सकते हैं। ये लीजिए मैंने टू को बाहर निकाल लिया, फिर ब्रैकेट के अंदर आएगा x plus Y plus Z, ठीक। अब आगे देखो, यहाँ पर देखो इसमें इन दोनों में देखिएगा क्या कॉमन है, x plus Y plus Z इधर भी है इधर भी है, यानी कि ये कॉमन है ना, तो इसको हम लोग बाहर निकाल लेंगे, यानी कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो ब्रैकेट के अंदर हम लिखेंगे x plus Y plus Z, ठीक है। तो फिर यहाँ पर बचेगा क्या, दूसरे ब्रैकेट में क्या आएगा, ए प्लस बी आ जाएगा, देखो ए प्लस बी, ठीक है। और नीचे क्या है, देखो टू है और फिर क्या है, x plus Y plus Z. Answer मिल गया, कैसे, देखो यहाँ पर x plus Y plus Z, इधर भी है x plus Y plus Z, इन दोनों को हम लोग कैंसिल कर सकते हैं ना, कर सकते हैं कि नहीं, हाँ या नहीं, कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे ये कट गया, बचेगा क्या, A plus B upon two. चलो इधर आप लिख दो ए प्लस बी अपॉन में आ गया टू, हेंस प्रूव्ड, जो हमको प्रूव करना था हमने कर दिया। चलो इधर लिख देते हैं हेंस प्रूव्ड।
ठीक है, तो देख लो थर्ड सब क्वेश्चन भी यहाँ पे कंप्लीट होता है। ये बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये रहा आपका फोर्थ सब क्वेश्चन। इसमें ये तीनों रेशियोज को इक्वल बताया गया है, ठीक है। तो फिर हमें यहाँ पे शो करना है कि ये तीनों रेशियोज भी क्या है, आपस में इक्वल है, ठीक है। अब ये कैसे होगा चलिए समझते हैं। यहाँ पर हम लिखेंगे सॉल्यूशन। चलो सबसे पहले जो गिवन है उसको हम लिखते हैं। अच्छा एक काम करेंगे, पता है ये तीनों रेशियोज को ना हम लोग के मान लेते हैं। तो देखो यहाँ पर हम लिखेंगे कि let y plus z upon, जैसे हमने फर्स्ट वाला क्वेश्चन किया था ना, कुछ कुछ उसी के जैसा है ये, ये इक्वल है z plus x upon b, ठीक है, और ये इक्वल है x plus y upon c के, ठीक है। हमने क्या किया, ये तीनों रेशियोज को ना के के इक्वल कंसिडर कर लिया है, ठीक है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, एक एक देखते जाना है और फिर हम मतलब लाते जाएंगे, यानी जो भी हमें प्रूफ करना है ना वो एक एक करके आएगा। कैसे आएगा सुनिए एकदम ध्यान से। ये तीनों रेशियोज के के इक्वल है, यानी इन तीनों के जगह पे हम लोग के लिख सकते हैं, बराबर। अब इधर देखिएगा, यहाँ पर पहले वाले में देखो क्या है, ऊपर एक्स है, ठीक है, और फिर नीचे देखो क्या है, b plus c minus a। तो b कहाँ पर है, यहाँ पर है, c कहाँ पर है, यहाँ पर, और a यहाँ पर, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, देखिए b पहले लिखना होगा, फिर हम क्या लिखेंगे, b plus c, तो b फिर c को इसमें प्लस करेंगे, फिर माइनस ए, तो a को हमने क्या किया, माइनस किया, ठीक है। तो जो हमने नीचे किया वही हमें ऊपर भी करना पड़ेगा, बराबर। तो देखो सबसे पहले हमने क्या लिखा, b, तो b के ऊपर क्या था, z plus x, ये लीजिए मैंने इधर लिख दिया z plus x, ठीक है। फिर उसके बाद इधर प्लस है तो प्लस का साइन, फिर इधर हमने क्या लिखा, c, c कहाँ पर है, यहाँ पर, c के ऊपर क्या है, x plus z, तो यहाँ पर हम लिख देंगे x plus y है, सॉरी x plus y, ठीक है। फिर उसके बाद हमने माइनस का साइन लगाया है और क्या लिखा है, a, a कहाँ पर है, यहाँ पर, इसके ऊपर क्या है, y plus z, तो यहाँ पर हम ब्रैकेट के अंदर क्या लिख देंगे स्टूडेंट, y plus z लिख देंगे, ठीक है। ये सब कुछ हमने कैसे किया, तो थ्योरम ऑन इक्वल ratio की मदद से किया, बराबर। तो यहाँ पर हम लिख देंगे इसका, अ, रीजन कि by theorem on equal ratios, by theorem on equal ratios, ठीक है। इसको थोड़ा बीच में लिखना चाहिए, b plus c minus a, ठीक है। चलो अभी क्या, ये जो ब्रैकेट दिया गया है इसको हम हटाएंगे तो z plus x plus x plus y, फिर माइनस अंदर जाएगा तो minus y minus plus minus z यहाँ पर हो जाएगा और नीचे क्या आएगा तो b plus c minus a, ठीक। अब देखिए यहाँ पे अगर कुछ कैंसिल हो रहा है तो उसको कैंसिल हम कर सकते हैं, तो x, अ, z से z cut जाएगा क्योंकि ये प्लस में ये माइनस में, फिर ये देखो प्लस वाई माइनस वाई ये दोनों हो जाएंगे कैंसिल और x प्लस एक्स दोनों मिलकर के क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। नीचे हम लिखेंगे b plus c minus a, ठीक है। आप बोलेंगे ये तो आया ही नहीं, यहाँ पर तो x है और यहाँ पर टू एक्स है, कोई बात नहीं, अभी ऐसे ही आने दो, बाद में हम लोग ना उसको कैंसिल कर देंगे। कैसे कैंसिल होगा अभी आपको आगे पता चल जाएगा। अभी फ़िलहाल के लिए इसको लिखिए इक्वेशन नंबर वन, ठीक है।
फिर उसके बाद अभी हम क्या करेंगे, अब इसको लाने की कोशिश करेंगे। तो देखो ये तीनों रेशियोज किसके इक्वल है, के के, यानी इसके प्लेस पर हम लोग के लिख सकते हैं, ठीक। अब इधर देखिएगा क्या लिखा हुआ है कि c plus A minus B, तो c कहाँ पर है, यहाँ पर है, तो मैंने इधर लिखा c plus B, C plus A, sorry C plus A minus B, ठीक है। तो देखो जो हमने नीचे किया वही हमें ऊपर भी करना पड़ेगा। तो इसमें देखिएगा c के ऊपर क्या है, x plus Y है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे स्टूडेंट x plus Y, फिर इसमें प्लस करेंगे किसको, किसको प्लस किया है, a को ना, तो a के ऊपर क्या है, y plus Z, तो अभी इसमें हम इसको प्लस कर देंगे। फिर इधर देखो माइनस का साइन, और b नीचे है ना, तो b के ऊपर क्या है, z plus x, तो यहाँ पर आ जाएगा स्टूडेंट z plus x, ठीक है। और यहाँ पे कौन सा वाला हमने प्रॉपर्टी लगाया, तो ये वाला लिखिए by theorem on equal ratios, theorem on equal ratios, ठीक है। चलो जी आगे आ जाओ। अभी क्या, ये जो ब्रैकेट दिए गए हैं इन सभी को हम लोग हटाएंगे, तो यहाँ पर x plus Y आ गया प्लस y plus z, फिर माइनस का मल्टीप्लाई अंदर कर देंगे तो माइनस z plus minus इधर माइनस एक्स आ जाएगा, और नीचे बोलो जल्दी से क्या आएगा, तो c plus A minus B, ठीक है, इधर इक्वल का साइन। अभी इधर देखिएगा यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है तो उसको कैंसिल करते हैं, तो x minus x इन दोनों को हमने कर दिया कैंसिल, z और माइनस z ये दोनों हो जाएंगे कैंसिल, y plus y मिलकर के क्या हो जाएगा, टू वाई हो जाएगा, नीचे c plus A minus B, इसको अभी हम लिखने वाले हैं इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। अभी क्या, ये भी आ चुका है c plus A minus B, ठीक है। अब ये लाने की कोशिश करते हैं, तो चलो तीनों रेशियोज के के इक्वल है, तो हम तीनों रेशियोज के प्लेस पे क्या लिख सकते हैं, तो के लिख सकते हैं। यहाँ पर क्या है, A plus B minus C, चलिए इधर मैं लिख देती हूँ A plus B minus C, ठीक है, ए प्लस बी और यहाँ पर माइनस सी, ठीक है। अभी देखो यहाँ पर ए है ना, तो ए के ऊपर क्या है, y plus Z, तो हम यहाँ पर लिखेंगे y plus Z, फिर इसमें हम प्लस करेंगे, मतलब किसको प्लस किया था, b को, तो b के ऊपर क्या है, z plus x, तो यहाँ पर हमें लिखना होगा z plus x, फिर इसमें से माइनस किया हमने c को, तो c के ऊपर क्या है, x plus y, तो इसको हम लोग माइनस कर देंगे स्टूडेंट x plus y, ठीक है। समझ में आया कौन सा यहाँ पे हमने प्रॉपर्टी लगाया by theorem on equal ratios, तो चलो इधर लिखो by theorem on equal ratios, ठीक है। अभी क्या जो ब्रैकेट दिया गया उसको हटा देते हैं, तो देखिए यहाँ पर y plus Z bracket के बाहर आ जाएगा, फिर plus z plus x minus अंदर जाएगा तो माइनस एक्स, और यहाँ पे माइनस वाई हो जाएगा, और नीचे a plus B minus C. चलिए अभी आगे देखिएगा, यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है क्या, तो प्लस एक्स माइनस एक्स और minus y plus y, z plus z मिलकर के क्या हो जाएगा, इधर आएगा टू जेड, है ना, यहाँ पर लिखेंगे टू जेड। फिर नीचे देखिएगा A plus B minus में सी, ठीक। इसको हम लोग लिख देंगे इक्वेशन नंबर थ्री, ठीक है। अब इक्वेशन नंबर वन, टू और थ्री, मतलब थ्री को देखिएगा आप लोग, देखो ये वाला ratio के के इक्वल है, ये भी के के इक्वल है और ये भी के के इक्वल है, मतलब ये तीनों आपस में इक्वल हो सकते हैं, है ना। हर जगह के हमने लिखा है ना, यानी कि ये तीनों रेशियोज भी क्या हो जाएंगे, आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो देखो यहाँ पर हम लिखेंगे from one two and three, one two and three, ठीक है। तो ये तीनों से हम क्या बोल सकते हैं कि this is equal to two x upon B plus C minus A, ठीक है। ये किसके इक्वल होगा, तो देखो दूसरा वाला ratio टू वाई और नीचे देखिए C plus A minus B, ठीक है। और फिर यहाँ पे तीसरा वाला ratio देख लो, two Z upon A plus B minus C, ये तीनों आपस में क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। अभी जो हमें प्रूव करना था वो तो आया ही नहीं, ये तो क्या क्या आ गया, यहाँ पे ये टू एक्स्ट्रा आ गया है ना, तो टू को हमें हटाना होगा। अब टू कैसे हटेगा, सोचिए जल्दी से कैसे हट सकता है। अगर हम वन बाई टू से हर एक ratio को डिवाइड कर दे तो टू यहाँ से हट सकता है, है ना। तो चलिए यही काम कर देते हैं, डिवाइड नहीं करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे वन बाई टू से, या फिर डिवाइड करना है तो डिवाइड भी कर सकते हो। डिवाइड जब लिखोगे ना तो आपको टू लिखना होगा, ठीक है। देखो जैसे आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर देती हूँ, मान लीजिए ऐसा कुछ है टू एक्स अपॉन थ्री, ठीक है। मुझे क्या करना है, ये जो टू है ना ये यहाँ से हटाना है, तो मुझे क्या करना होगा, आ, यहाँ पर ना मुझे इसको टू से डिवाइड करना होगा। तो अगर मैं इसको टू से डिवाइड करूँ तो देखो टू यहाँ पर आ जाएगा और ये थ्री पहले से, तो टू से टू कैंसिल और यहाँ पे आ जाएगा एक्स अपॉन थ्री। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, डिवाइड किया ना, समझ रहे हो कि नहीं। या फिर मेरे पास एक और ऑप्शन है, मैं मल्टीप्लाई, देखो मल्टीप्लाई करो या फिर डिवाइड, बात एक ही होगी। अगर आप चाहो, मतलब अगर आप चाहते हो मल्टीप्लाई करना तो इसमें आपको ना किससे मल्टीप्लाई करना होगा, वन बाई टू से मल्टीप्लाई करना होगा। देखो वन बाई टू से अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगी यहाँ पर तो भी ये कैंसिल ही होने वाला है, ठीक है। तो या तो आप टू से डिवाइड कर दो या फिर वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दो, बात वही होगी, ठीक है। समझ में आया, दोनों ही मैंने आपको बता दिया। अब जो करना है वो करो। चलो मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई ही करती हूँ। तो यहाँ पे हम लिखेंगे multiplying each term, multiplying each term by one by two, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा one by two into two x upon B plus C minus A which is equal to one by two into two y, फिर नीचे इसके C plus A minus B which is equal to one by two into two Z upon A plus B minus C, ठीक है। चलिए अभी कैंसिल करते हैं, टू से टू गया, यहाँ पर भी टू से टू और इधर इधर भी टू से टू चला जाएगा। अब जो बचा हुआ है उसे फाइनली आप लिख दो और यही आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। वाई और नीचे फिर यहाँ पर z और नीचे क्या है a plus B minus C, ठीक है। तो जो हमें प्रूव करना था वो हमने प्रूव कर दिया, देखो सेम टू सेम सब कुछ सेम रहेगा। ओके, तो लास्ट में लिख देना हेंस कॉमा प्रूव्ड। ओके, चलो जी, फोर्थ सब क्वेश्चन भी यहाँ पर कंप्लीट होता है। अब इसके आगे एक और लास्ट वन है, पहले आप इसको देख लीजिए, फिर उसके बाद हम लोग फाइनली Question number 3 का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये रहा आपका फिफ्थ सब क्वेश्चन। इसमें क्या लिखा हुआ है कि अगर ये तीनों रेशियोज आपस में इक्वल है तो फिर हमें क्या शो करना है कि every ratio is equal to X upon Y, ठीक है। अब ये कैसे होगा चलिए समझते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले सॉल्यूशन लिख देंगे, फिर उसके बाद ये जो तीनों रेशियोज दिए गए ना उनको हम यहाँ पर लिखने वाले हैं। तो चलिए लिखते हैं, three x minus five Y upon में देखिएगा फाइव जेड आ जाएगा plus three Y which is equal to X plus five Z upon Y minus five X, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर y माइनस जेड और यहाँ पर x माइनस जेड, ठीक है। अभी कैसे इसको सॉल्व किया जाए सोचना पड़ेगा, अच्छे से सोचिए। देखिए हम एक काम कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, यहाँ पर ना अगर आप देखोगे, अगर मैं इन सभी को प्लस करूँ तो यहाँ पे कुछ कैंसिल होगा क्या? तो पहले आप इधर देखो, आपको समझाती हूँ। देखो अगर यहाँ पर क्या है थ्री एक्स है, ठीक है, और यहाँ पे फाइव जेड है और यहाँ पे माइनस फाइव वाई है और यहाँ पे वाई माइनस जेड है, तो कुछ कैंसिल करना होगा। तो देखो अगर मैं यहाँ पर मतलब इसमें ये जो y माइनस जेड है ना, अगर मैं इसमें फाइव से मल्टीप्लाई कर दूँ, ठीक है, तो फिर यहाँ पर क्या आएगा five y minus five Z आएगा, ठीक है। तो देखो इधर फाइव वाई है पहले से और फाइव जेड भी है, बराबर। तो इधर मल्टीप्लाई करने के बाद अगर मैं इसको जोड़ूँगी ना तो ये और ये यहाँ से कैंसिल होने वाले हैं, ठीक है, कैंसिल हो जाएँगे और फिर ये थोड़ा और छोटा हो जाएगा। तो देखो अगर हम ऊपर फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें नीचे भी करना होगा, क्योंकि ऐसा रूल होता है अगर आप किसी ratio में ऊपर मल्टीप्लाई करते हो ना, मतलब किसी भी नंबर से, तो आपको नीचे भी मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। तो चलिए आ जाइए यहाँ पर देखिए हम लिखते हैं, क्या लिखेंगे कि three x minus five Y, इसमें कुछ भी मत कीजिएगा, ये जैसा है ना वैसा ही रहने दीजिए, three Y which is equal to, इसको भी ऐसे ही रहने दो, फाइव जेड और वाई माइनस फाइव एक्स। इसमें हम क्या करेंगे, मतलब क्या करेंगे, इसमें ना फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर और नीचे, तो वाई माइनस जेड और फिर नीचे भी फाइव एक्स माइनस जेड, ठीक है, समझ में आया। यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, और यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि multiplying, uh, multiplying third ratio by five by five, ठीक है, इस प्रकार से लिख दो कि multiplying Third ratio by five upon five, यानी कि फाइव अपॉन फाइव से हमने क्या किया, ऊपर मतलब यहाँ पर थर्ड ratio में मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। चलिए अभी आगे देखिए, हम क्या करेंगे, इन सभी को अभी प्लस कर देंगे थ्योरम ऑन इक्वल ratio से, ठीक है। तो देखिए ब्रैकेट के अंदर क्या आएगा, three x minus five y, फिर प्लस का साइन, फिर उसके बाद एक्स प्लस फाइव जेड, फिर यहाँ पे प्लस और मल्टीप्लाई करो अभी डायरेक्टली, फाइव इंटू वाई करोगे तो कितना आएगा, यहाँ पर आ जाएगा फाइव वाई, और फाइव इंटू जेड करोगे तो माइनस फाइव जेड आएगा, ठीक है। फिर नीचे भी हमें वही करना पड़ेगा, इन सभी को प्लस करना पड़ेगा, तो five z plus three y, फिर उसके बाद वाई माइनस फाइव एक्स, और यहाँ पर भी मल्टीप्लाई कर दो, फाइव इंटू एक्स करेंगे तो फाइव एक्स आएगा और फाइव इंटू माइनस जेड करेंगे तो माइनस फाइव जेड आ जाएगा। यहाँ पे हमने कौन सा ratio यूज़ किया, तो लिखो इधर by theorem on equal ratios, ठीक है। रुकिए, अभी जो ब्रैकेट्स है ना इनको हम लोग हटाएंगे, तो यहाँ से ब्रैकेट हटाओ, बोलो क्या आएगा, three x minus five y, फिर उसके बाद इधर प्लस का साइन, उसके बाद एक्स प्लस फाइव जेड, फिर यहाँ पे प्लस, उसके बाद क्या आएगा, five y minus five z, ठीक है। और नीचे क्या आएगा देखिएगा, यहाँ से भी हम लोग ब्रैकेट को हटाएंगे तो five z plus three y, फिर यहाँ पे प्लस का sign, y minus five x plus five x minus five z. अभी जो भी कैंसिल होता है उसको कैंसिल कर दो, तो देखो यहाँ पर क्या क्या कैंसिल हम कर सकते हैं, तो ये देखो plus five z minus five z, इन दोनों को हमने कर दिया है कैंसिल, ठीक है। फिर यहाँ पर देखिएगा minus five y plus five y, इन दोनों को भी कर देते हैं कैंसिल। फिर यहाँ पे बचता क्या है, देखो थ्री एक्स प्लस एक्स, इन दोनों को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, फोर एक्स आएगा, ठीक है। अभी नीचे देख लो, यहाँ पे भी कैंसिलेशन होगा, कैसे, देखो plus five z minus five z, इन दोनों को हमने कर दिया है कैंसिल। ये देखो minus five x plus five x, ये दोनों भी हो गए cancel, three y plus five मिल करके क्या हो जाएगा, फोर वाई हो जाएगा, ठीक है। अभी क्या फोर से फोर को कैंसिल करो, बोलो यहाँ पर क्या आ जाएगा, तो एक्स अपॉन वाई आ जाएगा, ठीक है। तो देखो हर एक जो ratio है वो किसके इक्वल आ गया, एक्स अपॉन वाई के इक्वल आ गया, ठीक है। आप बोलेंगे हर एक ratio कैसे है, तो by theorem on equal ratio यही तो था कि मतलब हम लोग प्लस करें या फिर माइनस करें तो जो भी हमें नया ratio मिलता है ना वो ओल्ड ratio के इक्वल ही होता है। तो ये जो हमें एक्स अपॉन वाई मिला है ना, ये किसके, मतलब देखो इसके सामने हम क्या लिख सकते हैं, ऐसे करके लिख सकते हैं कि दिस, मतलब this is equal to this, मतलब चारों के चारों रेशियोज क्या है आपस में इक्वल है, ठीक है। इस तरीके से हम इसको यहाँ पर लिख सकते हैं। तो अभी ये इधर लिखने की बजाय इधर आओ नीचे और लिख दो यहाँ पे कि hence therefore three x minus five y upon five z plus three y Which is equal to x plus five z, नीचे लिखिए y minus five x which is equal to y minus z, फिर नीचे लिखो x माइनस जेड, ये किसके इक्वल हो गया, तो x अपॉन वाई के इक्वल हो गया। यही तो हमें लाना था कि, then show that कि हर एक ratio, देखो हर एक ratio किसके इक्वल आ गया, तो x अपॉन वाई के इक्वल आ गया। यहाँ पे लिख देना हेंस कॉमा प्रूव्ड, ठीक है। तो आप देख सकते हो Question number 3 हमने यहाँ पे पूरा कंप्लीट कर लिया है। अब इसके आगे है फोर्थ क्वेश्चन। तो ये जो फोर्थ क्वेश्चन है ना, इसको आप ट्राई कीजिए और आ, मतलब मैं भी सॉल्व करवाऊंगी, ऐसा नहीं कि इसको छोड़ूंगी। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। और उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूंगी, तो वहाँ से जाकर के आप लोग उस वीडियो को देख लीजिएगा, ठीक है। लेकिन पहले आप ट्राई करो, थोड़ा मैं आपको हिंट देती हूँ। देखो आपने Practice Set 4.3 में ना इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व किया था। कौन सा क्वेश्चन था, मतलब इसको देखो दो मेथड से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। एक तो थ्योरम ऑन इक्वल ratio वाली जो प्रॉपर्टी हमने पढ़ी, इसका भी यूज़ करके आप इसको सॉल्व कर सकते हो, या फिर जैसे हमने 4.3 में क्वेश्चन को सॉल्व किया था वैसे भी कर सकते हैं। देखो 4.3 में जाओ, Question number 4 का फर्स्ट और सेकेंड जो सब क्वेश्चन है ना, जैसे हमने उन दोनों को सॉल्व किया था वैसे ही यहाँ पर Question number 4 के दोनों सब क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, ठीक है। तो पहले आप ट्राई कीजिए और फिर नेक्स्ट वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा, तो आपको इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। तो चलो फिर आज के लिए बस इतना ही, अभी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, ठीक है। आप लोग अपना ख्याल रखो और पढ़ाई करते रहो, ठीक है।